मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और इस बेल आइकॉन में क्लिक कीजिए ताकि हर नया वीडियो आप तक पहुंच सके।
हाय फ्रेंड्स, मैं suvojit Computer Teaching Institute से। फ्रेंड्स, इस वीडियो में हम लोग microsoft excel का लेसन वन में जाएंगे और उसमें कुछ क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करेंगे। तो चलिए फ्रेंड्स, क्वेश्चन में जाते हैं। तो देखिए यहाँ पे excel का जो लेसन वन है उसमें फर्स्ट ये टेबल हम लोगों को दिया गया है। ये टेबल को excel में पहले क्रिएट करना होगा, उसके बाद इसके ऊपर डिपेंडेबल कुछ क्वेश्चंस हैं जिस क्वेश्चंस को हम लोग को एक एक करके प्रैक्टिकली करके देखना होगा। तो चलिए पहले ये टेबल को बना लेते हैं। तो देखिए टेबल मैंने बना लिया है। अब इसमें क्या क्वेश्चंस दिया है वो एक बार देखते हैं। Calculate city wise and item wise total. Question जो दिया है कि हम लोग को टोटल करना है सिटी वाइज और आइटम वाइज। यहाँ पे टेबल हम लोग को जो दिया गया है वो टेबल का मतलब थोड़ा सा समझा देते हैं। ये कोई ये कंपनी का टेबल है, जो कंपनी अपने जो प्रोडक्ट्स हैं जैसे कि laptop, desktop, hard disk, DVD drive, printer, ये सब प्रोडक्ट्स को वो ये सब सिटीज़ में बेचता है। ये सब कोई अमाउंट नहीं है, ये पीसेस का हिसाब है, मतलब कितना कितना पीसेस करके दुर्गापुर में laptop, desktop, hard disk, DVD drive, printer को आसनसोल में, बांकुरा में, बर्धमान में, तो हर एक सिटी में कितना कितने पीसेस करके बेचा गया है उसका एक हिसाब लगाने के लिए ये टेबल को बनाया गया है। तो यहाँ पे हम लोग को दो, दोनों साइड में टोटल करना होगा, एक है सिटी वाइज और दूसरा नीचे होगा आइटम वाइज। तो टोटल कैसे करते हैं excel में, वही हम लोग को इसमें पहले ज-, जानना होगा। तो देखिए excel में टोटल करने का बहुत सारा प्रोसेस है। फर्स्ट प्रोसेस आप लोगों को दिखाते हैं। तो देखिए मेरे आंसर में भी चार प्रोसेस यहाँ पे लिखा हुआ है, तो मैं भी आप लोग को एक एक करके ये चारों प्रोसेस को दिखाता हूँ। तो फर्स्ट जो टोटल करने का प्रोसेस है वो है, आपको जहाँ पे टोटल करना है वहाँ पे पहले कर्सर को रखिए। रखने के बाद होम टैब में जाइए। होम टैब से यहाँ पे देखिए ऑटो सम लिखा हुआ है, ठीक है। आपको लिस्ट पॉइंट में क्लिक करने का कोई ज़रूरत नहीं है, बस ऑटो सम के ऊपर ही क्लिक कर दीजिए। तो यहाँ पे देखिए टोटल के लिए एक फॉर्मूला आ गया है, सम। देखिए excel में कोई भी फॉर्मूला को स्टार्ट करने से पहले इक्वल्स टू देना पड़ता है और उसके बाद है सम। सम का मतलब हम लोग जानते हैं सम फॉर प्लस समझाता है। और यहाँ पे रेंज है, रेंज आ गया है। रेंज मतलब कहाँ से कहाँ तक मुझे टोटल करना है, मतलब सम करना है, वो यहाँ पे ऑटोमेटिकली आ गया है। अब ऑटोमेटिकली ये कैसे आया, जहाँ पे मैंने टोटल करने के लिए कर्सर को रखा था उसके लेफ्ट साइड में जो भी नंबर्स है वो सभी नंबर्स को वो टोटल करने के लिए ले लिया है। यहाँ पे अगर सपोज मानिए कि यहाँ पे होता कि आइटम कोड, आइटम कोड में अगर कोई नंबर हो तो आइटम कोड का नंबर भी यहाँ पे टोटल में आ जाता। मतलब excel इस तरह से टोटल को करता है, लेकिन उसमें मॉडिफिकेशन का जो काम रहेगा वो हम लोग कर सकते हैं, वो हम लोग बाद में देखेंगे। तो यहाँ पे क्या आ गया है, equals to sum B two is to F two. इसका मतलब है सम करना है बी टू से एफ टू तक। अब बी टू का घर ये है क्योंकि ये ट्वेंटी से हम लोग को 61 तक प्लस करना है तो 20 का घर है बी टू, मतलब देखिए बी वाला कॉलम में है, टू वाला रो में है, इसलिए बी टू और यहाँ पे है एफ टू, तो यहाँ पे आ गया है B two is to F two. ये आने के बाद आप लोग को देना होगा एंटर। तो देखिए यहाँ पे टोटल हो गया है, ठीक है। अब नीचे का टोटल को करने के लिए हम लोग को फिर से यहाँ पे कर्सर रख के ऑटो सम में जाने का जरूरत नहीं है। आप 261 में कर्सर को रखिए और यहाँ पे आ जाइए एकदम नीचे में। मैंने पहला वीडियो में दिखाया था आप लोगों को कि ड्रैगिंग कर्सर क्या होता है, तो ये है वो ड्रैगिंग कर्सर, आप इसको ड्रैग कर दीजिए। देखिए सभी का टोटल हो गया है, ठीक है। तो बहुत ही सिंपल है। ये था फर्स्ट प्रोसेस। अब दूसरा प्रोसेस दिखाते हैं आप लोगों को। दो नंबर प्रोसेस ये है कि आप लोग कीबोर्ड से ऑल्ट को प्रेस करके इक्वल्स टू प्रेस कर दीजिए, ठीक है। ऑल्ट को प्रेस करके इक्वल्स टू प्रेस कर देने पे भी ऑटो सम हो जाता है। तो देखिए मैंने ये ऑल्ट प्रेस करके इक्वल्स टू प्रेस किया है और यहाँ पे वो ऑटो सम में क्लिक करने का जो प्रोसेस, ऑटो सम में क्लिक करके हम लोग जो देखे थे पहले, वही यहाँ पे फिर से आ गया है ऑल्ट इक्वल्स टू प्रेस करने पे, और आप दीजिए एंटर। मतलब ऑटो सम का शॉर्टकट की होता है ऑल्ट इक्वल्स टू, ठीक है। ये दूसरा प्रोसेस है। तीसरा प्रोसेस क्या है? तीसरा प्रोसेस है आप हाथों से लिखिए इक्वल्स टू सम और फर्स्ट ब्रैकेट देखिए जो जो नंबर्स को या जहाँ से जहाँ तक रेंज को आपको टोटल करने का ज़रूरत है वो सिलेक्ट कर लीजिए। तो मुझे यहाँ पे सभी को लेना है, तो एकदम फर्स्ट बॉक्स में क्लिक करके आपको ड्रैग करते हुए आना है एकदम लास्ट बॉक्स तक, मतलब सेल तक, और ब्रैकेट को क्लोज करके दे दीजिए एंटर। हो गया। अब इसको फिर से आप ड्रैग कर दीजिए, हो गया। यह तीसरा प्रोसेस है। चौथा प्रोसेस जो है उसमें क्या है कि आपको सम लिखने का जरूरत नहीं है, बस इक्वल्स टू लिखिए और फर्स्ट ब्रैकेट दीजिए और जो जो सेल्स को आपको प्लस करना है, मतलब टोटल में ला, लाना है, वो सेल के ऊपर एक बार करके क्लिक कीजिए और प्लस साइन दे दीजिए, क्लिक कीजिए और प्लस साइन दीजिए, क्लिक कीजिए और प्लस साइन दीजिए। तो इस तरह से भी हम लोग टोटल को कर सकते हैं। लास्ट वाला में प्लस साइन देने का जरूरत नहीं है, ब्रैकेट क्लोज करके एंटर दे दीजिए। तो देखिए इसमें भी हो गया। तो हम लोग ये चार प्रोसेस को यूज़ करके excel में टोटल को कर सकते हैं। अब नीचे में भी यहाँ पे टोटल करना होगा, तो इसके लिए आप कोई भी प्रोसेस को यूज़ कर लीजिए। मैं equals to alt equals to दे रहा हूँ और एंटर, ठीक है। अब इसको भी आप ड्रैग कर लीजिए। तो ये था प्रोसेस excel में टोटल करने का। तो अब देखिए ये टोटल है, इसलिए मैं इसको थोड़ा सा बोल्ड करके रेड कलर कर देता हूँ, मतलब समझाने के लिए कि ये बाकियों से अलग है, ठीक है। तो कलर करने के लिए क्या किए, सिलेक्ट कर लिए सभी सेल्स को और बोल्ड में क्लिक करके यहाँ पे रेड कर दिए, ठीक है। अब दूसरा क्वेश्चन में जाते हैं। अब देखिए insert an extra column name as distributor name in after city column. City column के बाद डिस्ट्रीब्यूटर नेम नाम से एक नया कॉलम इंसर्ट करना है। तो चलिए excel में जाते हैं। यहाँ पे देखिए ये है सिटी कॉलम। सिटी कॉलम के बाद में मुझे डिस्ट्रीब्यूटर नेम नाम से एक कॉलम लाना है। हम लोग वर्ड में भी टेबल के ऊपर काम किए थे, वहाँ पे सीखे थे कि कोई भी कॉलम के आगे में या बाद में हमको अगर नया कॉलम लाना पड़ेगा तो हम लोग कोई भी जगह में कर्सर को रख के इंसर्ट लेफ्ट और राइट कोई भी एक ऑप्शन में क्लिक करके उसको ला सकते थे, लेकिन excel में ऐसा नहीं है।
excel में क्या है कि आपको एक चीज़ का ध्यान रखना होगा कि जहाँ पे आपको नया कॉलम लाना है उसके हमेशा आगे में आपको पहले कर्सर को सेट करना पड़ेगा। मतलब क्या समझा है आपको कि आपको ए और बी के बीच में कॉलम लाना होगा तो आपको कर्सर को बी में रखना होगा ताकि नया कॉलम हमेशा लेफ्ट साइड में इंसर्ट हो। ठीक है, नया कॉलम हमेशा लेफ्ट साइड में, या तो आप इस तरह से भी समझ सकते हैं कि नया कॉलम हमेशा जो आएगा वो, वो आगे में आएगा, मतलब कर्सर मुझे उसके बाद में रखना होगा, जहाँ पे कॉलम आएगा उसके बाद में कर्सर रखना पड़ेगा। तो उसी तरह से यहाँ पे भी देखिए सिटी और लैपटॉप के बीच में मुझे डिस्ट्रीब्यूटर नेम नाम से कॉलम लाना है तो मुझे कर्सर को लैपटॉप में रखना होगा। लैपटॉप में मतलब ये लैपटॉप वाला टेक्स्ट के ऊपर ही रखना पड़ेगा, ऐसा नहीं है। आप इस कॉलम में, मतलब ये जो कॉलम टोटल आपका एकदम दस लाख अड़तालीस हज़ार पाँच सौ छिहत्तर तक गया है, उसमें कोई भी एक बॉक्स में रख दीजिए इस लाइन में तो हो जाएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लैपटॉप में रखता हूँ अभी। इसके बाद होम से इंसर्ट, ठीक है, होम टैब से आपको जाना है इंसर्ट के लिस्ट पॉइंट में और यहाँ से आपको मिल जाएगा इंसर्ट शीट कॉलम। देखिए नया कॉलम आ गया। तो कॉलम लाने का और एक प्रोसेस मैं आप लोगों को दिखा देता हूँ, जो है कि आपको लैपटॉप के ऊपर एकदम टॉप में राइट क्लिक करना होगा। मतलब नया कॉलम लाने के लिए पहला ऑप्शन क्या दिखा है, इंसर्ट से आप इंसर्ट शीट कॉलम में क्लिक कीजिए, वो तो नॉर्मल प्रोसेस है, लेकिन क्विकली अगर करना होगा शॉर्टकट प्रोसेस है, राइट क्लिक कीजिए और इंसर्ट कर दीजिए तो आ जाएगा। ठीक है, तो कोई भी एक प्रोसेस आप यूज़ कर लीजिएगा। इसके बाद यहाँ पे टाइप करना होगा डिस्ट्रीब्यूटर नेम। ठीक है, अब देखिए एक चीज़ यहाँ पे समझा देते हैं, ये डिस्ट्रीब्यूटर नेम पूरा टेक्स्ट आपको लो, आप लोगों को नहीं दिख रहा है। क्यों नहीं दिख रहा है? क्योंकि कॉलम का जो विड्थ है उससे ये टेक्स्ट का विड्थ बहुत ही ज़्यादा है, इसलिए पूरा नहीं दिख रहा है। ठीक है, तो आप लोगों को पूरा अगर देखना होगा तो आप क्या करेंगे, उसके लिए आपको दो प्रोसेस मैं दिखा देता हूँ। एक है देखिए एकदम इस लाइन में, मतलब जो लाइन आपको प्रॉब्लम दे रहा है, जिस लाइन के लिए आपका टेक्स्ट पूरा नहीं दिख रहा है, उस लाइन के एकदम टॉप में जाइए। मतलब देखिए यहाँ पे रखने से नहीं होगा, एकदम टॉप में जहाँ पे एबीसीडी का लाइन दिख रहा है वहाँ पे जाके देखिए एक क्रिस्ट साइन की तरह आ रहा है, अब इसके ऊपर डबल क्लिक कर दीजिए। ये फर्स्ट प्रोसेस है। इसमें क्या होगा कि उस कॉलम में जितना भी बड़ा टेक्स्ट रहेगा उस बड़ा टेक्स्ट के हिसाब से ये कॉलम अपने आप को, अपने आप का जो विड्थ है उसको बढ़ा लेगा। और एक प्रोसेस है कि पहले जैसे ये था, आप क्लिक करके इसको ड्रैग भी कर सकते हैं, क्लिक करके ड्रैग कर सकते हैं। ठीक है, तो इस तरह से भी हम लोग कॉलम को बड़ा कर सकते हैं। तो आप यहाँ पे कुछ भी टाइप करना पड़ेगा तो मैं फटाफट टाइप कर देता हूँ। तो यहाँ पे मैंने देखिए कुछ डिस्ट्रीब्यूटर का नाम टाइप कर लिया है, आप लोग कुछ भी टाइप कर लीजिएगा अगर प्रैक्टिस कर रहे हैं तो। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। नेक्स्ट है देखिए, add a new city name as Bolpur in before Kolkata city. Kolkata city से पहले यहाँ पे है कोलकाता, कोलकाता सिटी के आगे में मुझे बोलपुर नाम से एक नया सिटी इंसर्ट करना है। तो हम लोग को क्या करना होगा, नया एक रो इंसर्ट करना होगा। तो वही इसमें क्वेश्चन है कि कैसे हम लोग excel में नया रो इंसर्ट कर सकते हैं। हम लोग कॉलम के बारे में ये जाने कि जहाँ पे मुझे कॉलम चाहिए होगा उसके आगे मुझे कर्सर रखना होगा और रो के लिए भी आपको वही जानना होगा, जहाँ पे आपका नया रो इंसर्ट होने वाला है उसके नीचे में आप उसको रखिए, मतलब हॉरिजॉन्टली सोचे तो आगे ही होगा, ठीक है। तो आपको कोलकाता में के आगे में नया सिटी चाहिए तो आपको कोलकाता में कर्सर को रखना होगा, ठीक है। कोलकाता के आगे में नया सिटी चाहिए तो आपको कोलकाता में कर्सर रखना होगा। रखने के बाद इंसर्ट, इंसर्ट से इंसर्ट सीट रो क्लिक कर दीजिए। तो देखिए नया रो यहाँ पे आ गया है। और आप शॉर्टकटली भी इसको कर सकते हैं। इसके लिए आपको ये सिक्स मतलब सिक्स के ऊपर में चाहिए तो सिक्स के ऊपर राइट क्लिक करके बस इंसर्ट में क्लिक कर दीजिए। तो देखिए नया रो यहाँ पे आ गया है। अब यहाँ पे नया जो सिटी का नाम बताया गया है वो है बोलपुर। यहाँ पे मैं पूरा लाइन को टाइप कर लेता हूँ। अब देखिए फिलअप कर लिया है। अब यहाँ पे टोटल करना है। आप लोग अगर फिलअप करते हुए आएंगे तो यहाँ पे देखिए एक टोटल हो सकता है, मेरा भी हो गया था लेकिन मैंने डिलीट कर दिया आप लोगों को दिखाने के लिए। तो अगर ये बीच में आपको टोटल करना तो क्या करेंगे आप, कोई प्रॉब्लम नहीं है, बस आप ऊपर में कर्सर को रखिए एकदम टॉप में और इसको ड्रैग कर दीजिए तो सभी का टोटल फिर से हो जाएगा, ठीक है। और नीचे में भी देखिए सी टू से पूरा सी ट्वेल्व तक है, मतलब बीच में जो आप एक नया रो इंसर्ट किए उसका भी टोटल यहाँ पे ऑटोमेटिकली हो गया है। ऑटोमेटिक कैसे होता है दिखाते हैं। देखिए excel में क्या होता है कि आप अगर कोई भी सेल का नंबर चेंज भी करते हैं ना तो उसके हिसाब से देखिए नीचे का टोटल जो है वो चेंज हो रहा है। देखिए मैं इसको हटा दिया, हटा देता हूँ, देखिए ऑटोमेटिकली टोटल चेंज हो रहा है, ठीक है। क्यों ऐसा होता है? क्योंकि हम लोग यहाँ पे फॉर्मूला अप्लाई किए तो जो भी सेल्स फॉर्मूला के अंदर है उस सेल में कुछ भी अगर चेंजेस होता है तो वो फॉर्मूला का जो रिजल्ट है वो भी अपने आप चेंज होता रहेगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। How to remove any row और any column from your table. कैसे हम लोग कोई भी रो को या तो कोई भी कॉलम को डिलीट कर सकते हैं अपने टेबल से। तो मानिए हम लोगों को कहा गया कि नीचे वाला जो टोटल इसको हटा के दिखाओ, तो हम लोग ऊपर से भी कोई भी हटा सकते हैं कोई भी टोटल रो को या कॉलम को, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है। रो को दिखाते हैं यहाँ पे टोटल वाला जो रो है इसको डिलीट करके। तो दो प्रोसेस है, आप जिस रो को डिलीट करना चाहते हैं उस रो के कोई भी बॉक्स में कर्सर को रखिए, ठीक है। उसके बाद डिलीट, होम टैब से डिलीट, डिलीट से डिलीट शीट रो, ध्यान से क्लिक करना होगा, डिलीट शीट रो में ही क्लिक करना होना चाहिए। या तो आप एक और भी प्रोसेस यूज़ कर सकते हैं, जिस रो को आपको डिलीट करना है उस रो का जो नंबर है उस नंबर के ऊपर राइट क्लिक करके डिलीट में क्लिक कर दीजिए तो भी डिलीट हो जाएगा। कॉलम के लिए भी वही, हम लोग को अगर मानिए कि डिस्ट्रीब्यूटर नेम का जो कॉलम है उसको डिलीट करना है तो कर्सर रखिए उस कॉलम में, डिलीट में जाइए और डिलीट शीट कॉलम में क्लिक कर दीजिए तो डिलीट हो जाएगा। या तो आप क्या कर सकते हैं, राइट क्लिक और डिलीट, ठीक है, तो भी हो जाएगा। ओके, बार बार एक चीज़ का ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर में कोई भी काम करते करते कुछ भी प्रॉब्लम होता है तो आप फटाफट कंट्रोल जेड प्रेस कीजिएगा। देखिए मैं डिलीट करने के बाद भी इसको वापस लेके आया, कैसे, कंट्रोल जेड से, ठीक है। तो फिर से इसको हटाने के लिए फिर से कंट्रोल जेड या वाई प्रेस कर दीजिएगा तब भी हो जाएगा, वाई से रिड्यू हो जाता है।
ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं। Type your company name as Matrix Sales and Service at top of your table by merge and center process. देखिए यहाँ पे एक मैट्रिक्स सेल्स एंड सर्विस का एक कंपनी का बैनर टाइप का है हेडिंग, जिसको मुझे टेबल के ऊपर बनाना पड़ेगा। ये जो टेबल है इस टेबल के ऊपर मुझे इस तरह का बैनर को, हेडिंग को बनाना पड़ेगा। तो कैसे बनाएंगे, ऊपर में तो जगह है नहीं, तो हम लोग कैसे बनाएंगे इसको देखिए। पहले आपको क्या करना पड़ेगा, सिटी के ऊपर कुछ रोज लाना पड़ेगा जो कि अभी नहीं है, लाना होगा। तो रो लाने का प्रोसेस हम लोग दिखा दिए हैं। हम लोग इंसर्ट से भी इंसर्ट शीट रो वन में क्लिक कर सकते हैं, या तो वन के ऊपर राइट क्लिक करके भी इंसर्ट इंसर्ट इंसर्ट, ठीक है, कर सकते हैं। तो देखिए बहुत सारा रो आ गया है, हो जाएगा चार रो से। अब यहाँ पे सभी रोज में बॉक्सेस है, तो हम लोग लिखेंगे कैसे। यहाँ पे देखिए जैसे कि लिखा हुआ है पूरा एकदम, अ, बहुत ही अच्छे से हेडिंग टाइप का लिखा हुआ है, वो हम लोग लिख नहीं पाएंगे अभी क्योंकि ये तो छोटा-छोटा बॉक्स है, है ना। तो सभी बॉक्सेस को मुझे एक बॉक्स में कन्वर्ट करना पड़ेगा, जिसको मार्ज करना कहते हैं। सभी बॉक्सेस को हम लोग को मार्ज करके एक बॉक्स में लाना पड़ेगा, मतलब एक सेल में लाना होगा। तो वो कैसे होगा, सिलेक्ट कर लीजिए पहले वो सभी सेल्स को, जो भी सेल्स को आपको मार्ज करना है। तो मैंने टेबल के ऊपर जो भी सेल्स था, मतलब रो वाला नया रो जो लाए थे, सिलेक्ट कर लिए और मार्ज एंड सेंटर में क्लिक कर देते हैं। होम टैब से ये मिलेगा आपको रैप टेक्स्ट के नीचे। तो देखिए अब यहाँ पे क्या हुआ, पूरा जो भी बॉक्सेस था, सेल्स था, वो अभी एक सेल में कन्वर्ट हो गया। अब हम लोग को यहाँ पे लिखना है पहले क्या, मैट्रिक्स सेल्स एंड सर्विस, जो कि कैपिटल में लिखना होगा। तो लिखिए यहाँ पे कर्सर तो है ही, M A T R I X sales and services. अब देखिए यहाँ पे नीचे में लिखा हुआ है Jennifer road new town Kolkata. ये जो टेक्स्ट है उसको हम लोग कैसे लिखेंगे, क्योंकि ये लिखने के बाद अगर हम लोग एंटर दे देंगे तो कर्सर तो पूरा वहाँ से बाहर आ जाएगा। एक ही सेल के अंदर हम लोग को अगर ऊपर नीचे करके कोई भी टेक्स्ट को लिखना होता है तो उसके लिए हम लोग को प्रेस करना पड़ता है ऑल्ट एंटर। क्योंकि मुझे मैट्रिक्स सेल्स एंड सर्विस के नीचे में कुछ टाइप करना है, उसके लिए हम लोग देंगे ऑल्ट को प्रेस करके रखेंगे और एंटर प्रेस करेंगे तो ये नीचे आ जाएगा। लेकिन उसी सेल में है, आप लोग को ये दिख रहा होगा कि दूसरा सेल में आ गया है, दूसरा रो में आ गया है, नहीं, लेकिन नहीं, जैसा है उस तरह से आप लिखिए पहले, उसके बाद एंटर देने से सब कुछ ठीक हो जाएगा। ठीक है, तो मैं यहाँ पे लिख देता हूँ Jennifer road new town Kolkata, और यहाँ पे पिन नंबर जो भी कुछ एक दे देते हैं। अब इसके नीचे भी लिखना होगा। देखिए तो ये क्वेश्चन में sales details for the month of January 2015 लिखा हुआ है, मतलब ये लाइन जो है इस लाइन के नीचे में भी हम लोगों को कुछ टाइप करना है। तो वो कैसे होगा, उसके लिए फिर से हम लोग को देना होगा ऑल्ट एंटर। ठीक है, तो यहाँ पे क्या लिखना होगा, sales details for the month of January 2019 दे देते हैं सपोज मानिए, ठीक है, 20 ही कर देते हैं, तो हो गया। अब बाहर में क्लिक कीजिए तो देखिए पूरा टेक्स्ट आपका बॉक्स के अंदर आ गया है। अब यहाँ से मैट्रिक्स सेल्स एंड सर्विस को बस आपको बड़ा करना है, बाकी को जैसा है वैसा रखना है। तो उसके लिए क्या करेंगे आप, दो प्रोसेस है। एक प्रोसेस आप डबल क्लिक कीजिए बॉक्स के अंदर जहाँ पे आपका फर्स्ट लाइन खत्म हुआ है, तो मैं यहाँ पे डबल क्लिक कर देता हूँ। तो आप बस फर्स्ट लाइन को यहाँ से सिलेक्ट कर लीजिए, सिलेक्ट होने दीजिए साइड में, कोई प्रॉब्लम नहीं है। या तो आप क्या कर सकते हैं, क्लिक कीजिए और यहाँ पे देखिए ये है फॉर्मूला बार। फॉर्मूला बार में देखिए ये दिखा रहा है, तीन लाइन दिखेगा। देखिए यहाँ पे दो एरो भी आ गया है, नीचे में क्लिक करेंगे तो दो, दो नंबर लाइन और नीचे क्लिक करेंगे तो तीन नंबर लाइन आ जाएगा। तो आपको यहाँ पे क्या करना है, बस फर्स्ट लाइन को लेना है ना, तो आप यहाँ से बस फर्स्ट लाइन को सिलेक्ट कर लीजिए। यहाँ पे जो दिख रहा है दिख, देखने दीजिए, उसमें कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप इसको बड़ा कीजिए साइज़ में, तो ये बड़ा हो रहा है। तो इसमें एक प्रॉब्लम क्या होता है, आप देख नहीं पाएंगे ठीक से कि कितना बड़ा हो रहा है। तो उससे अच्छा है कि आप यहाँ पे डबल क्लिक कर लीजिए और इस टेक्स्ट को सिलेक्ट कर लीजिए। तो क्या होगा, आपके सामने ये बड़ा होगा, साइज़ चेंज होगा, जो भी आप चेंजेस करेंगे इसमें वो आपके सामने में होगा, तो आपको सुविधा होगा समझने में कि कितना बड़ा और चाहिए या नहीं चाहिए, क्या चाहिए नहीं चाहिए, वो सारा आप समझ पाएंगे अगर सामने में होगा तो। तो देखिए मैंने यहाँ पे बना दिया है, ठीक है। इस तरह से हम लोग टेबल के ऊपर में हेडिंग बना सकते हैं। नेक्स्ट देखिए, how to hide Excel grid line. कैसे हम लोग excel में ग्रिड लाइन को हाइड कर सकते हैं। ग्रिड लाइन मतलब क्या है, ये ये जो छोटा छोटा बॉक्स आप लोगों को दिख रहा है ना, सेल्स, सेल्स के ऊपर जो लाइंस वगैरह है, ये लाइंस को अगर हटाना है एक्चुअली तो देखिए ये लाइंस आपका प्रिंट आउट में नहीं आता है। देखिए मैं आप लोगों को दिखाता हूँ, फाइल से मैं प्रिंट से देखिए यहाँ पे दिख रहा है आप लोगों को शायद कि यहाँ पे, लेकिन वो ग्रिड लाइंस नहीं मिलता है। जो लाइंस excel में है वो लेकिन प्रिंट आउट में नहीं दिखता है, ऐसा ही होता है, ठीक है। तो इसके लिए आ, दिखा देते हैं आपको कि कैसे कैसे प्रिंट आउट में लाइन लाना है। तो पहले ग्रिड लाइन जो हम लोग को क्वेश्चन में दिया है ग्रिड लाइन कैसे हटाना है, तो ग्रिड लाइन को हटा देते हैं। ग्रिड लाइन हटाने के लिए आप लोग को पहले व्यू में जाना होगा। व्यू से यहाँ पे देखिए ग्रिड लाइन लिखा हुआ है, ठीक है, इसको क्लिक कर दीजिए। तो देखिए ये शीट से आपका ग्रिड लाइन हट गया है। फिर से लाने के लिए बस इसमें क्लिक कर दीजिएगा तो फिर से आ जाएगा। अब दिखाते हैं कि प्रिंट आउट में कैसे आप लाइन ला सकते हैं। इसके लिए पहले आप अपना टेबल को सिलेक्ट कर लीजिए और होम से यहाँ पे देखिए बॉटम बॉर्डर, इसमें क्लिक करके आप ऑल बॉर्डर में क्लिक कर दीजिए। तो देखिए यहाँ पे बॉक्स आ गया है। इसका मतलब है आप जब प्रिंट में जाएंगे अब देखिए यहाँ पे भी आपको बॉक्स दिखेगा, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, how to print any Excel sheet. अब excel शीट को कैसे प्रिंट किया जाता है। देखिए वर्ड तक हम लोग जो भी सॉफ्टवेयर को सीखते हैं उसमें प्रिंट करने का उतना ज़्यादा झमेला झमेला नहीं होता, लेकिन excel में थोड़ा सा झमेला होता है। तो प्रिंट करने के लिए excel में सबसे इजी प्रोसेस जो है, आप जिस कंटेंट को या जो भी टेबल को आप प्रिंट करना चाहते हैं वो उसको पहले सिलेक्ट कर लीजिए। उसके बाद आप चले जाइए व्यू में।
व्यू से पेज ब्रेक प्रीव्यू में क्लिक कर दीजिए। पेज ब्रेक प्रीव्यू में क्लिक करने पे क्या होगा, वो अपने से पेज को बना लेगा कि कौन कौन सा मतलब कितना पेज होगा और कौन सा पेज में क्या क्या रहेगा, वो अपने से वो सेट कर लेगा। या तो आप यहाँ पे जो येलो कलर का लाइन है इसको भी ऊपर नीचे करके आप सेट कर सकते हैं कि फर्स्ट पेज में कितना से कितना तक होगा, सेकंड पेज में कहाँ से कहाँ तक होगा, ये सब आप सेट कर पाएंगे। तो ये आप लोगों को व्यू से पेज ब्रेक प्रीव्यू में मिल जाएगा। हो जाने के बाद देखिए यहाँ पे वाटरमार्क जैसा पेज वन आ रहा है ये, लेकिन प्रिंट आउट में नहीं आएगा, बस ये आप लोगों को दिखाने के लिए है। अब आप फाइल में जाइएगा, वहाँ से प्रिंट में क्लिक करके यहाँ से देखिए, यहाँ से एप्सन एल टू ट्वेंटी ये मेरा प्रिंटर है, ये दिखा रहा है। उसके बाद प्रिंटर प्रॉपर्टीज़ में जाना होगा आपको। उसके बाद आप कलर प्रिंट करना चाहते हैं कि ब्लैक एंड वाइट प्रिंट करना चाहते हैं वो आप चूज़ कर लीजिए। तो मैं ब्लैक एंड वाइट प्रिंट अगर करना चाहता हूँ तो ब्लैक ग्रे, ग्रे स्केल में क्लिक करके ओके करना होगा। उसके बाद यहाँ पे अगर देखिए मेरा तो यहाँ पे एक ही पेज है, लेकिन आपके पास अगर बहुत सारा पेज होगा और उस पेज में से सपोज मानिए कि कोई पर्टिकुलर पेज को आपको प्रिंट करना है, मानिए कि एक से दस तक का पेज है, उसमें से आपको बस चार नंबर का पेज को प्रिंट करना है, तो आपको यहाँ ये दोनों बॉक्स में चार चार लिखना होगा, फोर इसमें भी फोर इसमें भी। और अगर ऐसा होता है कि आपको मानिए कि एक से चार तक प्रिंट करना है या एक से पाँच तक प्रिंट करना है, तो आपको यहाँ पे लिखना होगा वन और यहाँ पे लिखना होगा फाइव। ठीक है, ये जो है प्रिंट एक्टिव शीट, इसका मतलब है यहाँ से आप प्रिंट सिलेक्शन भी कर सकते हैं। इसका मतलब हुआ कि आप जो सिलेक्शन करके रखे हैं जो टेबल को, जितना आपका सिलेक्शन है उसी वही बस प्रिंट होगा। प्रिंट एंटायर वर्कबुक, पूरा वर्कबुक ही प्रिंट हम लोग कर सकते हैं। प्रिंट एक्टिव शीट, जो मेरा शीट एक्टिव है वो भी हम लोग प्रिंट कर सकते हैं। तो बहुत सारा अलग अलग तरह का यहाँ पे ऑप्शन है। आप लोग यहाँ से पोर्ट्रेट और लैंडस्केप ऑप्शन भी चूज कर सकते हैं। यहाँ पे अगर पेज को घुमाना है तो आप लैंडस्केप कर दीजिएगा, अगर आपका टेबल बड़ा है, लंबा पेज में नहीं आ रहा तो लैंडस्केप भी आप कर सकते हैं। ठीक है, इसके बाद पेज, पेज को भी आप लोग चूज कर सकते हैं कि कौन सा साइज का पेज आपको चाहिए। मार्जिन को भी आप यहाँ से चूज कर सकते हैं, कौन सा मार्जिन, किस तरह का मार्जिन चाहिए। तो ऐसे बहुत सारा ऑप्शंस यहाँ पे अवेलेबल है। ठीक है, आप लोगों को एक बार देख लीजिएगा। अगर प्रिंट रिलेटेड कुछ भी प्रॉब्लम आप, आप लोगों को होता है तो मुझे प्लीज़ कमेंट बॉक्स में लिखिएगा, तो मुझसे जितना हो सकता है मैं हेल्प आप लोगों को कर दूंगा। ठीक है, इसके बाद सब कुछ हो जाने के बाद आपको प्रिंट में क्लिक करना है, तो आपका प्रिंट बहुत ही अच्छी तरह से हो जाएगा। अब यह जो यहाँ पे हम लोगों को जो दिख रहा है, ये छोटा वाला टेबल जो छोटा हो गया, इसको पहले से पहले मतलब पहले जैसा कैसे करेंगे, व्यू से हम लोगों को फिर से नॉर्मल में क्लिक करना होगा। ठीक है, व्यू से नॉर्मल, तो देखिए मेरा टेबल पहले ऐसा हो गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन में जाते हैं, how to save your Excel sheet in any particular folder in any drive. कोई भी ड्राइव में अगर कोई एक फोल्डर है, मानिए कि डी ड्राइव में आपका नाम का कोई फोल्डर है, उस फोल्डर के अंदर आपको excel का फाइल को सेव करना होगा, तो आप क्या करेंगे, तो चलिए दिखा देते हैं। पहले मैं यहाँ पे डी ड्राइव में जा रहा हूँ और यहाँ पे एक फोल्डर बना लेता हूँ मेरे नाम से।
ठीक है, बन गया। अब इस फोल्डर के अंदर मुझे ये वाला excel फाइल जो है इसको सेव करना है। ठीक है, तो चलिए फाइल में जाना होगा, फाइल से सेव, सेव में क्लिक करने के बाद ये जो विंडो आया है ब्राउज का, यहाँ से आपको चूज करना है डी ड्राइव, क्योंकि आपका डी ड्राइव में फोल्डर है तो डी ड्राइव में क्लिक करना होगा। इसके बाद नीचे में आ जाइए, यहाँ पे देखिए आपका फोल्डर यहाँ पे दिख रहा है, इसके ऊपर आप डबल क्लिक भी कर सकते हैं या तो क्लिक करके ओपन में भी क्लिक कर सकते हैं। तो कोई भी एक ऑप्शन चूज कर लीजिए। इसके बाद आप suvojit नाम का फोल्डर के अंदर आ गए, मतलब आप खुद का फोल्डर के अंदर आ गए हैं। अब यहाँ पे एक नाम देना होगा जिस नाम से आप ये excel फाइल को सेव करना चाहते हैं। तो मैं इस टेक्स्ट को सिलेक्ट करके यहाँ पे जिस नाम से सेव करना है, मानिए कि लेसन वन लिख देते हैं और सेव में क्लिक। तो ये सेव हो गया। कहाँ पे दिखा देते हैं, सबको काट दीजिए, इसको काट दीजिए। अब फिर से मैं जा रहा हूँ दिस पीसी और वहाँ से डी ड्राइव और वहाँ से मेरा वाला जो फोल्डर है उसमें कहा गया मेरा फोल्डर ये इसमें, और यहाँ से ये देखिए लेसन वन, डबल क्लिक कीजिए, ओपन हो जाएगा, खुल गया। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग पर्टिकुलर कोई भी फोल्डर के अंदर हम लोग का जो फाइल है उसको सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बताया गया है देखिए, how to save your Excel worksheet by password. देखिए पहला वाला जो फाइल हम लोग सेव की उसमें तो पासवर्ड दिए नहीं थे, मतलब वो ऐसे ही ओपन हो जा रहा है। लेकिन हम लोग को अगर इसमें पासवर्ड देना है कि डबल क्लिक करने से भी ये, ये नहीं खुल जाएगा, पासवर्ड देना पड़ेगा, उसके बाद ये ओपन होगा। तो उसके लिए हम लोग क्या करेंगे, अगर आपका फाइल सेव किया हुआ है, जैसे कि मेरा ये लेसन वन नाम से सेव है, इसी में मुझे पासवर्ड देना है, तो वो कैसे होगा देख लीजिए। पहले आप फाइल में जाइए, अभी तो सेव करने से कोई फ़ायदा नहीं है क्योंकि सेव अब तो होगा नहीं, अब सेव एज में क्लिक करना होगा आपको क्योंकि ये पहले से सेव है। अब ये वाला है ना आपका फाइल दिख रहा है लेसन वन, देखिए दिस पीसी मतलब माई कंप्यूटर के अंदर, डी ड्राइव के अंदर, suvojit के अंदर ये लेसन वन नाम से फाइल है। इसके ऊपर आप क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद टूल्स में जाइए, टूल्स से जनरल ऑप्शन, जनरल ऑप्शन से पासवर्ड टू ओपन, क्या पासवर्ड आप देना चाहते हैं इस फाइल को ओपन करने के लिए, मैं अभी फिलहाल one two three four five दे देता हूँ और ओके कर दीजिए। उसके बाद सेम पासवर्ड और एक बार, ठीक है, ओके। अब आप सेव कर दीजिए और येस कर दीजिए, ठीक है, हो गया है। अब क्लोज कीजिए इसको, देखिए फिर से इसको ओपन करके क्या होता है। देखिए पासवर्ड मांग रहा है, तो यहाँ पे मैं जब तक गलत दिया है पासवर्ड, देखिए ओपन नहीं हो रहा है। तो जब तक आप सही से पासवर्ड नहीं देंगे तब तक ये फाइल आप देख नहीं पाएंगे। देखिए अब मैं इसमें ठीक ठाक से पासवर्ड दे रहा हूँ, अब देखिए ओपन हो गया है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग कोई भी सेव किया हुआ फाइल में भी पासवर्ड दे सकते हैं। और अगर मानिए कि आपको आपका कोई फाइल सेव नहीं है, आप नया फाइल बना रहे हैं, उसमें पासवर्ड कैसे देंगे, उसके लिए भी एक प्रोसेस दिखा देते हैं। उसके लिए मैं आपको नया एक excel फाइल ओपन करके दिखा देता हूँ। तो यहाँ पे देखिए मैंने और एक excel फाइल ओपन कर लिया है और इसमें अभी आप लोगों को दिखाऊंगा कि नया फाइल में भी पासवर्ड आप कैसे दे सकते हैं। तो यहाँ पे सपोज मानिए तो कुछ लिखा हुआ नहीं है, तो मैंने यहाँ पे कुछ बना लिया है। सपोज ऐसे ही बस कुछ भी नहीं करेंगे तो सेव नहीं होगा ना, इसलिए तो कुछ लिख दिए। अब इसको, ये फाइल को मुझे सेव करना है, तो फाइल में जाएंगे, ये तो पहले से सेव नहीं है तो सेव में क्लिक करेंगे। कहाँ पे सेव करना है वो आप जानते हैं, मैं इसको फिलहाल डेस्कटॉप में अभी कर रहा हूँ। इसके बाद टूल्स में जाइए, आपको कोई एक जो फाइल आपका सेव किया उसमें जब पासवर्ड देने का काम था तो उस फाइल के ऊपर क्लिक करना पड़ेगा, लेकिन इसमें कुछ क्लिक नहीं करना है। बस आप टूल्स में जाइए, डायरेक्ट जनरल ऑप्शन से पासवर्ड टू ओपन और ओके करके फिर से पासवर्ड टू ओपन, मतलब मॉडिफाई पासवर्ड या सॉरी री एंटर पासवर्ड में पासवर्ड देने के बाद एंटर कर दीजिए और अब जिस नाम से चाहते हैं इसको सेव कर दीजिए। तो बुक वन नाम से सेव कर दिए। अब देखिए पासवर्ड इसमें लग गया है। देखिए बुक वन नाम का फाइल मेरा सेव हो गया है यहाँ पे ये। अब इसको ओपन करके आप लोग को दिखाते हैं। देखिए पासवर्ड लग गया है, सही से पासवर्ड दिए और ओपन हो गया। ठीक है, तो इस तरह से हम लोग कोई भी excel फाइल में पासवर्ड लगा के उसको सेव कर सकते हैं। नेक्स्ट कोई और कुछ क्वेश्चन नहीं है, टेन तक ही था। नेक्स्ट वीडियो में हम लोग लेसन टू के क्वेश्चंस के ऊपर डिस्कस करेंगे। ठीक है फ्रेंड्स, वीडियोस को ज़रूर देखते रहिएगा। आशा करता हूँ लेसन वन में सारा क्वेश्चंस आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर वीडियो को अच्छा लगा होगा तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब करना मत भूलेगा मेरे चैनल को। फिर मिलते हैं फ्रेंड्स नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा।